Hello everyone, welcome to my channel chef bain 90। मैं आ गया आज एक नया वीडियो के साथ में। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप laptop या pc से email भेज सकते हो और डिटेल्स में मैं डिस्कस करूंगा कि जो email आईडी laptop या pc में हम खोलेंगे तो उसमें क्या-क्या ऑप्शन दिखते हैं और वो किस तरह से काम करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम मेन डिस्प्ले में आ गया। यहाँ पे आगे हमको ढूंढना है क्रोम ब्राउज़र। जी हाँ, क्रोम ब्राउज़र को ढूंढना है। ऑलमोस्ट सारे जो pc आई मीन computer होगा उसमें क्रोम ब्राउज़र मेन डिस्प्ले में रखा जाता है। अगर आप यहाँ पे नहीं दिख रहा है तो आपको कहाँ जाना है, आपको ढूंढना है यहाँ पे नीचे इस सर्च वाला बटन दिखेगा, यहाँ से हम ढूंढ लेंगे इसे। जैसे इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे सर्च करने के लिए ऑप्शन आ जाएगा इस तरह का। नीचे टाइप है टू सर्च, यहाँ पे हम लिखेंगे क्रोम। उसके बाद ऊपर आगे इसे हम डबल टैप कर देंगे तो ये ओपन होने लगेगा। मोबाइल पे हम email सेंड करते हैं, पर computer में जब हम email सेंड करेंगे इसका जो इंटरफेस है कुछ अलग होता है, तो इसके बारे में आपको 100% जानकारी होना चाहिए। दोस्तों आजकल मैं पेपर वर्क में कुछ ज़्यादा ही वीडियो बना रहा हूँ, इसलिए क्योंकि मुझे पता है कि सिर्फ खाना बनाने से ही आपको अच्छा जॉब नहीं मिल सकते, आपको उसके साथ साथ पेपर वर्क का भी अच्छा खासा नॉलेज होनी चाहिए। तो जैसे ही आपका क्रोम खुल जाएगा इस तरह का ये दिखने लगेगा, गूगल जो मोबाइल पे भी खुलता है। इस पे कोने में ऑप्शन होगा gmail ऑप्शन, तो इसे हम खोल लेना है। मैंने ऑलरेडी लॉगिन करके रखा है, जिस वजह से यूज़र नेम और पासवर्ड नहीं मांग रहा है, नहीं तो आपको पता है कि यूज़र नेम और पासवर्ड किस तरह से देना है, राइट। जैसे हम मोबाइल पे देते हैं सेम उसी तरह से ये हमारा मेन जो gmail खुल गया है। उसके बाद इसका इंटरफेस इस तरह का दिखता है। इसमें दो पार्ट है, ये पार्ट में सारे आपको ऑप्शन देखने मिलेगा और यहाँ पे सारे हमारा जो है मेल आता है वो सेक्शन देखने मिलेगा, राइट। तो हम सबसे पहले देखते हैं किस तरह से हम मेल सेंड कर सकते हैं। मेल सेंड करने के लिए हम यहाँ पे कोने में कंपोज जो बटन इस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे एक दूसरा विंडो खुल गया इस तरह का, जहाँ पे लिखा है न्यू मैसेज। इसे हम बड़ा कर लेंगे ये बटन को क्लिक करके। उसके बाद यहाँ पे जैसे देख सकते हो टू में हमको ऑब्वियसली जिसे हम भेजना चाहता है उसकी email आईडी दे देंगे, यहाँ पर सब्जेक्ट लिख देंगे जो भी लिखना है, यहाँ पर हमारा मेल लिख देंगे।
इसके बाद हमको नीचे आना, यहाँ पे सेंड ऑप्शन देख सकते हो, ऐसे हमको सेंड कर देना है। इसके बाजू में एक स्नैप मेल भी ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक नहीं करना है। अगर आपको स्नैप मेल के बारे में वीडियो देखना है, स्नैप मेल क्या करता है, जो मेल मैं भेजूंगा मैं एक टाइम लगा दूंगा लाइक फाइव मिनट्स। जब मैं जिसको भी वो मेल भेजूंगा वो बंदा जब मेल ओपन करेगा उसके बाद पाँच मिनट के बाद वो मेल जो ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगा। इसलिए स्नैप मेल के ऑप्शन को यूज़ किया जाता है। तो चलिए हम जो नॉर्मल मेल है उसे सेंड कर देते हैं और ये सेंड हो रहा है। यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे कोने में यहाँ पे एक नया ऑप्शन आ गया, यहाँ पे लिखा है सेंड मेल, उसके बाद अंडू, उसके बाद व्यू मैसेज। जो मैसेज हमने सेंड किया है उसको हम अंडू भी कर सकते हैं, मतलब कैंसिल भी कर सकते हैं, थोड़ा टाइम के अंदर ही करना चाहिए, नहीं तो ये ऑप्शन चला जाता है। उसके बाद व्यू मैसेज, जो मेल हमने भेजा उसको देख भी सकता है। तो इसे हम कट कर देते हैं। तो हमने ऑलरेडी देख लिया मेल किस तरह से सेंड करना है। अब हम आते हैं लेफ्ट साइड में। यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो, यहाँ पे सबसे पहले स्टार्ट, स्टार्ट मतलब स्टार। यहाँ पे आप ध्यान से देखेंगे तो स्टार बटन है। जैसे हम इस, इसे हम जैसा रितु एट एट जोन, हम इस मेल को हम मार्क कर देते। देखना जब इस सेक्शन में हम जाएंगे यहाँ पे अप्रूव्ड वाला मेल आ चुका है, क्योंकि ये इम्पोर्टेंट वाला हो गया। तो ये हम कब यूज़ करते हैं, जब हमें ऐसा लगता है कि कोई मेल को हम बाद में फटाक से ढूंढना चाहिए, शायद आपके पास काफ़ी मेल हो इस तरह का, तो उसको ढूंढने के लिए हम इस सेक्शन की यूज़ करते हैं। नीचे हम जैसे आएंगे इसमें स्नोज मिल, स्नोज्ड मेल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत लोगों को स्नोज्ड मेल के बारे में पता नहीं है। तो ये कैसे काम करते हैं मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि यही सबसे पहले वाले ईमेल को मैं ले लूँगा, नहीं मैं नीचे से लेता हूँ, जैसा एच डी एफ सी इसको ले लेता हूँ। इस पर क्लिक करने के साथ साथ ऊपर यहाँ पे एक नया बार आ चुका है, जिसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे। तो यहाँ पे हम ये ऑप्शन को चूज करेंगे जो स्नोज है, सेम यहाँ का जो ऑप्शन है वही है। इसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो snooze mail tomorrow, next week और नेक्स्ट वीकेंड। नीचे आके हम सिलेक्ट डेट एंड टाइम, ये क्या करेगा हमारा जो मेल है उसे जो भी डेट हम, जैसे कि हम तीन तारीख सिलेक्ट कर रहे हैं और कल सुबह ये जो मेल है हम सेव कर देंगे तो ये जो है स्नोज्ड मेल में चला जाएगा। देख, देख सकते हो यहाँ पे आ गया एच डी एफ सी वाला। हाँ, ये क्या करेगा कल सुबह आठ बजे सबसे पहले आ जाएगा। अब यहाँ पर है ना, ये सबसे पहला आ जाएगा पहला लाइन पे, और यहाँ पे एक स्टार भी दिखेगा और हमको ये बताएगा कि ये जो मेल है आपने सेट किया था आज सुबह देखने के लिए। तो काफ़ी टाइम क्या होता है हमारे पास अभी एक इंपॉर्टेंट मेल आया पर हमारे पास टाइम नहीं है देखने के लिए, हम इसे क्या करते हैं स्नोज्ड कर देते हैं। स्नोज्ड करेगा तो और टाइम लगा देते हैं कि कल सुबह ये हमें नोटिफाई करे, तो कल सुबह नोटिफाई करेगा और हम उसे देख सकते हैं। तो इसलिए स्नोज्ड मेल यूज होता है। जैसे कि आप देख सकते हैं कल सुबह आठ बजे मुझे दिख जाएगा। अब जो मेल हमने अभी अभी सेंड किया तो उसे हम यहाँ से देख सकते हैं सेंड मेल में जाके।
जैसे कि ये मेल अभी हमने लिख के सेंड किया था, फिलहाल डिलीट कर देता हूँ, इसे हम ज़रूरत नहीं है। इसके बाद आता है ड्राफ्ट। अगर हमने जैसे कि यहाँ पे कोई मेल लिखा है पर उसे हम जैसे कि जैसे कि देख सकते हो मैं कर दिखाता हूँ, पर इसे हम सेंड नहीं कर रहे, इसे हम डायरेक्ट यहाँ से कैंसिल कर दिए, ये ना ड्राफ्ट में चला जाएगा। देखिए ये यहाँ पे आ गया ड्राफ्ट में सबसे पहला, मतलब अगर हम कोई मेल लिख रहा है उसके बाद उसे यूज नहीं कर रहा है तो क्या होता है ना, ड्राफ्ट मेल में चला जाता है। उसके बाद मोर ऑप्शन में भी काफ़ी सारे ऑप्शन आता है, सारे ऑप्शन आपकी ज़रूरत नहीं है। इसमें अंदर जो एक ऑप्शन आता है इम्पोर्टेंट, वो मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर इम्पोर्टेंट एक ऑप्शन आया, मैंने मेरा काफ़ी सारे जो मेल इम्पोर्टेंट मेल में मैंने इसलिए रखता हूँ क्योंकि मुझे बाद में वो मेल को खोल के यूज़ करना होता है। तो उस तरह से हम इम्पोर्टेंट मेल कैसे कर सकते हैं, जैसे हमने स्टार लगाया तो स्टार्ट में चला गया था, इस तरह से हम इस मेल को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे देख सकते हो आप ए सेक्शन में क्लिक करेंगे। जैसे इसमें क्लिक करेंगे इसमें आ जाएगा मेक एज इम्पोर्टेंट, इसे हम इम्पोर्टेंट दे देंगे तो ये जो है देखना यहाँ पे भी चला जाएगा इसके कॉपी यहाँ पे, जैसे कि देख सकते हैं अभी आ चुका है। तो यहाँ हमें नहीं चाहिए, हमें इसे डिलीट करने के लिए सिर्फ इसको सिलेक्ट करना है, ऊपर डिलीट ऑप्शन आएगा, इसे डिलीट कर देना है, हो चुका है। तो इस तरह से एक काम करता है। नीचे चार्ट है और शेड्यूल है, ये हमें नहीं चाहिए फिलहाल क्योंकि इसका ज़्यादा यूज़ नहीं होता है। तो आप आशा करता हूँ समझ चुके होंगे कि किस तरह से हम मेल सेंड कर सकते हैं और जो जो इम्पोर्टेंट ऑप्शन है उसके बारे में भी इस बारे में वीडियो में मैंने डिस्कस किया। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि ये जो सीसी और बीसीसी, जैसे कि ऑप्शन यहाँ पे देख सकते हो आप, एक कोने में लिखा रहता है सीसी और बीसीसी, इस ऑप्शन को हम किस तरह से यूज कर सकता है तो इसके बारे में मैं डिटेल्स में बताऊंगा। देखिए सीसी में भी हम ईमेल आईडी लगा सकता है, बीसीसी में भी ईमेल आईडी लगता है सेम, और कहा गया हाँ, तो और यहाँ पे बीसीसी में भी लग गया और यहाँ पे भी देखिए तीनों जगह पे हमने ईमेल आईडी लगाया। तो इसका काम क्या है, क्यों ऐसा होता है कि तीन जगह पे ही ईमेल आईडी लगता है, तो इसके बारे में इस वीडियो मतलब इस टॉपिक पे हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। अगर आपको पता नहीं है इसका फुल फॉर्म क्या है और वो किस तरह से काम करता है तो मेरा नेक्स्ट वीडियो को जरूर आप देखना। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे भी मैंने लिख के रखा है what is the full form of CC and BCC and what is the difference between BCC and BCC, और इसके बारे में हम डिटेल्स में बात करेंगे अगला वीडियो में। Thank you very much for watching this video. तो मेरा नेक्स्ट वीडियो देखना, उसमें काफ़ी कुछ आपको और अच्छा सीखने मिलेगा।